कि हाँ जी चैप्टर अपने को है का सेबन की कि अपना ट्रांस्फर आप हीट कि अपने कोपीशेंट अप थर्मल कंड़क्टिविटी अपने की ता सिगा कि जे में कोई एक करना जी रोड गेवना यह कोई कि एक में कोई स्लेब गिवन ठीके जदो दूसी एक एंड कर दें एक एंड नुवीट करना उस मोमेंट जीडी अमांट पर हीट एनर्जी पर सेकिंड फ्लो करेगी ठीके ओंडेगे विडियेवल डिपेंडेंस एक पहला फॉर्मुला अपने को लोगे आया सेखा कि अपने को में गई भाटेंट एक टॉर्मुला सा रड़कुल बने कीवेड़ कि टाइमस कि एंटू डेल्टा तीवाइड गैल्यके अर्टाइस एक पुर्मूला सेखी एक टेंपरेचर डिपरेंस ते डिपेंडेंस एक थिकने सबस्कराइब बनेंस एक थिकने सक्षोर्समारा को अप पिए द यह भो अधि अधिब्सिन कि यह कि यह वरीव बाहए कि मैं कंटीनि नहीं कर आंगा जैदो रख बोलूंगे नहीं कि डेल्टा क्यों किस चीजना स्तेंट करदा की अमाउंट पर हीट एनर्जी यह तिर ये नमाउंटा पर हीट इनर्जी थे कि जदो किसे बॉड़ी नो हीट सप्लाई कर यह अगले किसे ना किसे नमेरिकल च लोड़ पैजेगी जदो बॉड़ी नो हीट अनर्जी देने से केने जी ओर हीट अनर्जी दो चेंज लिए सब्सक्राइब या तर टेंप्रेचर चेंच या पर दो दी स्टेट चेंच एम एस डेल्टा थीटा या डेल्टा की उदा फॉर्मुला एम इंटु एल दी फॉर्म चार्जू क्या दोनों फॉर्मुले क्लियर है येस सब उन इस तो बार एक सेकंड टॉपिक आप जड़ है इस चेप्रची किता उसे का सब्सक्राइब न्यूटन लॉओ अफ टॉदा के सकार्ची की सब्सक्राइब की सब्सक्राइब की सब्सक्राइब चीड इसी बिस कोई आ टॉपी ता किसी is conni परसी नेट पर फॉली the rate of flow of heat is directly proportional to the temperature difference of the body and the surrounding providing that temperature difference should not be exceeding 40 degree celsius अशी किसे भी बोडी दे विचोज़ी amount of heat energy flow करेगी ठीक है वो डारेक्ली डिपनेंट हुएगी temperature difference between system and surrounding ठीक है surrounding the system दे विचला temperature difference किनना ओधे accordingly body दे विचो हीट दा लॉस होना और condition है सेगी कि भी ओ temperature दे डिफरेंट दा बोडी दे surrounding दे विचा it should not be more than किना जी 40 degree celsius क्या कंडिशन याद आरी यास सर्थ वे बाक्यानु चेता आरे आवा कोशर जो दासदा पे हाँ yes sir yes sir yes sir so दूज्जा पॉरूल अपने को ला सेगा minus dq by dt ठीक है यहनी rate of loss of heat energy ठीक है इन्हों पर गयासी ए डारेक्ट लेफरेंट लो टेंपरेचर डिफरेंट साथ इदे विचा पर सेकेंड एक फॉर बनाई सेगी क्यू दी थांते अपने को टेंपरेचर दी फॉर्म ची भी रिलेशन सेगा minus dT by dt equal to k times the t minus t not इथे k constant जड़ाए एक कॉपीशन तॉप थर्मल कंड़क्टिविटी नहीं है गा ए जनल कॉंस्टेंट सेगा क्या आदो फॉर्म क्लियर हां येस साथ उन्हें एदा लास्ट जाके एदी अपर फिर इस तो गे integration करके solve कीता सी लास्ट जड़ा बचिया सी ठीके जो लिखरेयां लास्ट जड़ाए लास्ट जड़ा आया सी 2.3026 log base 10 of t1 minus t not over t2 minus t not equal to k times of t まり ल न स्थ ही क्वी न गोना ज फिंटी टा सेवन्टीम हो गया सडम इंको यह टालीया मेटर। निकलत बाई तो टेंपरेचर कर टेम्परेचरव धार्रदी सेवन्ट तिसके test टीटू मेरा पॉटी नाइन थेके टीन और मेरा सराउंडिंग दा हुई 20 डिगरी जो गेवन हुएगा ओ टेंप्रेचर अर टी एक दर में को जड़ा टाइम गेवना क्या आर रेलेशन प्लियर हाँ एक रेलेशन यार क्यों जी नुमरीटर से शिलू कर रहे हैं ठीक है फिर्स्ट नमेरिकल ठीक है डेखो फिर्स्ट नमेरिकल दी स्टेटमन जो गेवन है अड़कुल एक वरी जल्दी लिस्टेटमन पढ़ दो स्टेटमन पर्देब हो चलो शुरू करें फर्स स्टेटमेंट अम मैटल रॉड एक वरी वरीवल कले कले ते आना समय ते चलियो मैटल रॉड अफ लेंथ 20 सेंटीमेटर डायमेटर 2 सेंटीमेटर ठीक है जी इस कवर्ड विदे नौन कंडुक्टिंग कं विदे नौन कंडुक्टिंग सबस्तांस ठीक है एक मैटल रॉड गिवना जिन उदो अपरोशील पे टाहा किसे नौन कंडुक्टिंग मटेरियल ना वन एंड अप इस इस मेंटेंगेटर दिग्री सेल्सियस वर्ल अधर इस तो सब्सक्राइब कर दिगाल कोशन चाहरी है ठीक होगा ना जी तुसी एस सच जिड़े दो एंड दे विच टेंपरेचर डिफरेंस हा ठीक है तुझे तुसी और एस जनूट की था कि 25 ग्राइव ग्राम आइस मेल्ट कर दी पाई फाइव मिनेट्स ता क्यल्कुलेड करो अर्मूल अकॉडिए लेंथ जरी से् डेल्टा एक्ष नों खेंदे परिया थिक के ऐसा जपने को डेल्टा एक्ष से किर उगया लेंथ अफारव ब्रॉटे डाया मीटरें को डिवर्ट को कि निदा हुदा कि तुस हैं पिमिटर एप में युट्ट इपने को लागिया बन स सब्सक्राइब ना कर वेशा के नो ऐसा चली ही रखो ठेके जी वन सेंटीमेटर स्क्राइब अपने को एरिया आजाना थर्ड वेरीबल उन्हें अपने कोशन चे देता हुया कैना जी टेमप्रेचर डेपनेंस वेट्वीन दा टू सब्सक्राइब है क्या कर गारन चवीपने 250 वीकितर तह चेंजन टेमप्रेचर हशा थक्रीं गरीस उसतो तो बचोड़ा अपने को 25 ग्राम आएच तrich पाइब मिनट चे मेल्ट कार दी वहिया एदा मतलब अमाउंट आप आइस यहनी मास आप आइस देता ट्वेंटी फाइब ग्राम थी वैल्यू अपने कुल फाइब मिनट करना के बाइब अपने को लगे बना उस तो बाद अनके जी कैलकुलेट अपने को लेटेंट इट गेवना एटी कैलरी पर ग्राम कि अब येबल क्लियर ने सारे करना के आप सर्था क्यों और डेक्टिव ब्ली नोग देल्टा क्यू बैड एल्टा एडिज़ इक्वल टू के लिए डेल्टा टी फिर्ट भी इपल टू के ताइमस देल्टा टी वा अपने को टाइम इंट्रवल भी एरिया अपने कुल बांगदा पर टेंपरेचर ग्रेडियन लेंग साथ कुछ हैगा सिर्फ डेल्टा क्यूं दी वैल्यू बना दे डेल्टा क्यों अपने कुल एम ते एल दोनों विरियेबल है या यह नी जे फॉर्मुला फाइनल करो अपने कुल पॉर्मुला जड़ा हुएगा कि वास पेड़े फाइनल का दो अपना पॉर्मुला आगया है एम ल ओवर डेल्टा टी डेल्टा टी और उपर आजेगा मैंको डेल्टा एदे वरियेबल देखो क्या अपने कुल सारे बंदे पर इस सारे वरियेबल साप्सी जुड़ का लिया है के आजेगा बटा ये सिर्ट परस्ट नमेरिकल सेकेंड नमेरिकल एन आयरें बार स्टेट्मन कड़ो जल्दियल देखोरी एदी पेगर मना रहे हैं इस स्टेट्मन कड़ो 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 स्टेट्मन स्टेट्मन कड़ो स्टेट्मन स्टेट्मन जाले लेड़े पढ़ ले उच्छे स्टेट मों पढ़ लिए इस चलो कुश्चिन चोने एक कैसे का अपने को दो रॉड गेवन यह दो बार गेवन है किया एक आयरन दी और सेकिंड अपने कुल दित्री उने के ब्रास बार गेवन और दोनों दिया दोनों बार नुसी एंड टू एंड मीन उ दो बार अटैचा फ्री एंड ऑफ दा आयरन बार एंड ब्रास बार दे आर मेंटेन अट 373 एंड 273 कल्विन हाय टमप्रेचर तेंड आगया लोर टमप्रेचर तेंड आगया हीट फ्लो करेगी हाय टू लोर एंड वल उन उन्हें को सिंच की क्या इंपॉर्ट एवला नमेरिकल उटेन एक्स्प्रेशन फॉर एंड हैंस कम्प्यूट टेंप्रेचर अब दा जंक्शन बनेगा दोना बार्स दा एदा टेंप्रेचर कैलकुलेट करो उन्हों आप टी नॉट लेख लिया हां कैलकुलेट करना किना आएगा उस्तों बाद उन छेले तर्मल खंड़िटीविटी मतलब ढार दी इन्डिवीज्विज्व्चार मल खंड़िविटी गवना टेजे ए दोनो रॉड मेरिया सीडिवेच जोड़िया ऑन लहां पिच एंगा दोना रॉड मों सीडिस जोड़के एदी इक्वेलेंट थार्मल कंड़िविडी के ही आएगी को क्या है कि हीट करेंट थूदा कंपाउंड बार की मतलब होया है केड़ा वरीयबल बनेया बिल्कुल ठेक हीट करेंड हीट करेंट मतलब अफ हीट अनरजी पर यूनट टाइम आई टंसे अमांट अफ हीट अनरजी पर यूनट टाइम कहने है तो इस नाम्य हीट करेंट रख्या क्या थूर्ड आप असाया कि यह सो यह सब पहले पाट चुने पुछिए टेंपरेचर अफ जंक्शन के लिए गरोते इकोवलेंट थर्मल कंडुक्टिविटी पहले वर्ड अपे रॉड के दा जुडियां सा डियां कि एंड टू एंड दा मतलब सी किस ताइप दा कॉंबीनेशन लगिए सीरी इस सीरी से जोड़ागा एक फॉर्मूला ते डारेक्ट वैसे या राख लो आपा जदो याद होगे जदो टॉपिक कराया सी उस मुमेंट ते मैं थर्मल रिजिस्टंस डिफाइन किती सी किया चेता जो बोलदा अब यह सो थर्मल रिजिस्टंस सी कैसे जिद्धा तड़कुल इलेक्ट्रिकल रिजिस्टंस आंदी ओम्स लॉग है अकॉर्डिंग ली कार दे हूं ठीक है उत्य सी कहने जी आ डेल्टा क्य पॉर्मुला लिखा यह अधरो डेल्टा टी मेरा जड़ावा ओ वी दे कोर्सपॉंडिंग अधर में पोल्टेंशल डिफरेंस आ जाना था डेल्टा एक्स ओवर के वली टर्म जड़ी आ इस सारे वी सारी मेरी जड़ी से गी इन्हों से किने एलेक्ट्रिकल रिजिस्टंस कोर्रस्पांडिंग टर्म इन उसी थर्म रिजुस्टंस के देने आ गल से में लगी यह सब ते इदे दो फॉर्मुला जदो मेंकोल दो रोड़्जिया ने अदंतिकल लेंथ दिया मेंकोल सीरी से जुड़दिया ठीके इना यह दा इकोवलेंट थर्मल कंडुक्टिविटी दा फॉर्मुला सीरीज दे अंदर लेक्के चला ते उम एकोल सेगा ट्वाइस ऑफ K1 K2 प्लस के टू ठीक है यह उदा सीरीज दे पेचे एक कोवरेंट थर्मल कंडुक्टिवीड़ी दा सीगा पैरलल चलेगे ते पैरलल दे अंदर एदा फॉर्मुला के बन फ्लस के टू ठीक है आम एको ला जोगा एक दोनों फॉर्मुले वैसे भी याद राखलो डारेक लगा सा क्या क्या क्लियर दोनों फॉर्मुले जो बोल दा प्यां कि यह सब्सक्राइब अपने कोश्चन देविच उने एक अपन क्या टेमप्रेचर अब दा जंक्चन गडो ते पुते एक प्रॉपरेटी सानों पता कि जदो रस्स्तन सीरीज जोड़ दिया ना जदो रस्स्तन सीर तो बोल्टेज डिपरेंट डियानी पोटेंशल डिपरेंट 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 पर जिन रेट ओफ फ्लो अफ चार्ज यानि करंट सेम यही सेम वर्ड इतन भी लग नगरे पढ़े जदो आँ दो राड दे विचो दी इस एंड तो हीट फ्लो करके इस एंड दे बार ते इना दोना देविच रेट आफ फ्लो अपफ हीट एनरजी वो मेरा सेम होएगा इनिगाल समे लगदी पी? येस साँ ते जो इना चे डिपरेंस होएगा ओ टेम्परेचर डिपरेंस हाँ आ एन्ड तेम्परेचर जे टी एन्ड वोग्या इस लिए इस एंड गल गई मुड़के इस रॉड देविच चला करके इदर जानी हाँ ते टी नौट पर हाइर होएगा टी टू शावंटी जूर और होएगा इनिगाल क्लियरा यह सो यह दू बच्चे रिस्पॉंड करते हैं यह सब्सक्राइब कोई बोल लिया करो कि दोने जिम्हां बरी चुकी है चुप उन्हें जदो शुरू करने लगें ते इदे विचे जड़ा मेन बरी यह बला वह आ हुएगा कि डेल्टा क्यू बाई डेल्टा टी जिन्हों रे यह दी बेश दिख दे उत्ते तुसी ऐसा च दोना दी इकोईशन बडाऊंगे वी नो देट वी नो गाएट वी नो देट इन सीडिस कंबिनेशन in series combination rate of flow of heat energy rate of flow of heat energy delta q by delta t in short chapa mein h लेक लेक लेनने सिरफ दसन वास ते remain same remain same cross two rod सिर्फ देवास्ते कंडिशन लिखिए गुत तो आनों ऐसा चोदा पता होना जाएदा कि पेसी आचीज लेके चलने लगिया उन्हें लेके चलिए तो देर पोर्स अडिकोल कंडिशन आ जाएगी के वन के वन डेल्टा टी वन ओवर डेल्टा एक्स वन डेल्टा क्यूब डेल्टा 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 एक्स तो आपने लेंट्व नू केंने पैं त्या अपनी दुना रॉड़ दी लेंथ सेम अ ठीका एवन एटू एडिया नू केनने पैं अपने इको दुना रॉड़ का एडिया जड़ा ओ सेम हा एदा मगला इस तो चलिए ते आपने को ठम माने की के वन इंटू डेल्टा टी वन को टीवन माइनस टीनौट नू लेकदियो वेल्यू लास्च पार दांगे पहलो ऐसाच रिएबल दी फॉं चाल गार दूब एड़ दो एड़ दो एड़े दे तेमपरेचर देपरेचर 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 दी नॉट लेकर लोग अ क्लियर अ मेरा टीटू होगया इना लोग यहलो टीटू इदरो टीटू और यहलूड घू गया जाये टेनल लोग फ्लस के तू अचे मवला थी लोग ता महतन Ihपने को लाजेगा, duct आम एकोल कॉमन जंक्शन दा तेम्परेचर आजू जिरे विच चार वरियेबल बंदे पर के वन के टू दूनो नो न ती तू दूनो गेवन है गया अचारे वैलिज जब पर पुटाप का दिये अपने कुल एस सच डवा ओ तेम्परेचर अप जंक्शन आजू इस सब्सक्त में एस सघ्यवां कि फटार मुडाईविटीटेविटीटी कि यह कि आपने कुल आप ओर मूला डारिक बेफ इफाइगा बेश्यकिन सथा यूज करो तो अधर्वाइस जे तुसी एधी एकोवलेंट थर्मल कंड़क्टिविटी कड़नी यां ते ओधे लई असी ऐसे जे फॉर्मुला बनाईए ते एधी यां कैलकुलेशन फर्दर कंप्लीट करांगा तो रिजल्ट पे राही बनना मां ते बेशक जे ओधी सीरिस दी एकोवले कि अधर्व पॉर्मुला में तो ला जाएगा त्वाइस ऑफ के बन के टू ओवर के बन प्लस के टू आप पॉर्मुला चे वैल्यू पार लांगे क्या इना क्लियर रहा है यह सब्सक्राइब थर्ड पार्ट हैगा इधे विच तो अड़कुल ने क्या होया नाल होर पूच हीट करेंट थूदा कंपाउंड बार मतलब जेड़ी आ दो बार नो जोड़के मेरी कंपाउंड बार बन गिया इधे दो एंड दे विच मैंको हीट दा फ्लो जे मैं सिद्धा लिखना मतलब है होया जिदा सिके नहीं जी दो रिजस्टन्स देती आँ कि दो रिजस्टन्स देती आँ जे दो रिजस्टन्स नो एदी जगा थे मैं दी इकोवलेंट रिजस्टन्स एक लै नहीं होगे ते ओदे विच असी एही रेट आफ लोग दी कंडिशन लिखनी होगे कसी यह कह रहे हैं कि जे आ थर्ड मेरी एक रॉड आजे आँ में को थर्ड रॉड आजे जिदा एक एंड में को टी वन टेंपरेशर दे दोजाएंड में को टी तो टेंपरेशर जे इस रॉड दी टोटल लेंथ से रीया वह वैलबना प्लास अल्टु अल्टु ले बराबर आजे जिस लोड लेंथ ल्वन प्लास अल्टु अल्टु दे बराबर आजे एरियो और नहीं होएगाँ या है बारा रहे दी आकूसर मेल अ तो ज़ो पक्ल मेर इक रोड दो पिदेल पिदु यू पर जरेँक त्राइज बाएक भ covered अडेर टीडी Fast होडो यू जो जोड़ ली ठीड on the resign is all area नो कोई फरक नहीए पहना चाहिब सो इस मुबंट से मेर्य और वह नहीं रहेगा टेंपरेचर डिफरेंस दो एंट चे मेरा T1 माइनस T2 तो बन जाना ठीके जी एदा कोफिशेंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी एदी असी माल लिने के बना उना दी के बन के टू आगी जडी एकोवलेंट हो में कोल के आगी एना वेरीबल दी फॉर्म चे जे मैं रेट ऑफ हो अपեղ ही कलिक नियुकहें लेक्स थी और पार इस मुमेंट पर देख्ट करें चलिए ऐसे अपटए डरेल्टा क्यूबाइडटा टी मीन हीट करेंट एच लेक्त देख्टियों हीट करेंट नो के अनियोंट चाहीं दिया के में थेओ लिएट थर्मल कंड़क्टिविडियो थे कर चुके हो आवली वैल्यू ठीक है एक ते तोड़ी यूज हो जाएगी ऐसाच के अपने कुल होएगा बेशेगोधी था दिया वैल्यू लेखे था प्यां तू के बन के टू ओवर के बन प्लस के टू के मेरा के आ जाएगा एडिया अप द और डेल्टा टी में को लिए टीवान माइनस टीटो यानी 373 माइनस 273 उपली रोड़ा तेंपरेचर डिपरेंस 370 माइनस 273 यानी इतने में को इंटो 373 माइनस 273 आस रॉल कार दियो तोड़ी ऐसाच है हीट करण्ट दी वैल्यू में को ऐसाच कंपाउंड बार दी निकला धायगी क्या इनख कि रजी यह सं यहाख यह यह दोना न स्मयरेकल लेकल कोई दाउट तेक बरी करी निुदाः भूंड़ी निल्क मारू जा Mack drilltee अ कर दो कर दो हएग है हां जी क्लियर क्यों है डाउट बड़ा पूर बूत क्लिर नहां येस सरूर येस सरूर येस सरूर येस सरूर नेक्स थार्ड ने मेरी कब दिया स्केट में पड़ोजी जल देली करिये शरूर येस सरूर येस सरूर येस सरूर येस सरूर नियूटन लॉप कूलिंग देना रेलेटेडा कोशन जो नेकी किया बॉड़ी अनिश्लिया रॉड़ी देना फिस्टि पॉर डिग्री फिफ्टी टू डिग्री टेकें इन फाइव मिनेट अनिश्ल टेम्परेचर हो दा किनदा जी सिक्स्टी पोर सेगा जिड़ार रडियूस करके में कुल फिफ्टी 52 डिग्री रह गया और जिड़ा टाइम लगदा पर वो 5 मिनट के बना उस तो बद हुने किया जी टेमप्रेचर अब सराउंडिंग इस 16 डिग्री यानि टी नौट दी वैल्यूस में को 16 डिग्री के बना उने किया फाइंड दा टेमप्रेचर आफ्टर फर्दर 5 मिनट मतलब अगले पांच मिनट बाद यानि अगले पांच मिनट दे अंदर इड़ा नीशल टेमप्रेचर जड़ा वो 52 हुआ इदा फाइनल किना बनिया ओ कैलकुलेट करू सराउंडिंग दा टेमप्रेचर जड़ा वो 16 डिग्री दो ते मिंटेंड हैगा क्या आगल समझाएगी इस नमेरिकल दे अंदर अपने कुल वरियेबल देते है ती वन दी वैल्यू 64 ही तू दी वैल्यू अपने कुल जड़ी है सिच फिप्टी टू ठीक है और जड़ा टाइम ले बना पहले केस दे अंदर पाइम मिनट पांडिंग दा टेमप्रेचर जड़ा वो 16 डिग्री सेल अधिटि टू डिग्री तू डिग्री या फाइनल टेम्प्रेचर कैलकुलेट करो अर फदर ताइम पिर इनवार्ट जड़ा वापको फाइव मिनट आ इस सरांडिंग दा तेम्प्रेचर 16 डिग्री सेल्सियर अधो वरिमे कुल कंडिशन जडिया न्यूटन लॉफ कूलिं वाली जडि स्केट्मेंट है गिया इदर आ कंडिशन अप्लाई का लो क्या अपने को लाजेगा अग्री नो दर एकॉर्डिंग तू न्यूटन लॉफ कूलिंग कंडिशन अजी 2.3026 लॉफ बेस्टन ऑफ टी बन माइनस टी नॉट ओवर टी टू माइनस टी नॉट इकॉल तो के टाइम अप्टी ठीक है ते एक वरी अपने को फॉस्स कंडिशन ते अकॉर्डिंग ली आ जाएगा देर्कूर् 2.3026 लॉफ बेस्टन ओफ एथे टेंप्रेचर आगया 64 ठीक है डिपरेंस अपना आना उपर तले स्केल सेम रह जोगी इस करके इस सेल्सियस तो कैल्विन पामें ना बना वो बनाना ते इसमों बेशा कैल्विन चे कनवर्ट करो अधर बड़ी सिद्धा इन्हों यूज कर स आप देंगें यह समय लगी यह संब्सक्राइब सेटीटो माइनस सिक्स्टीन इकोल टू के इंटो फाइब मिन अच्छिन आजू एदे विच ऐसा चापांजे कड़ना होगे तो के लाब जूगा दूजी अच्छिके यूज कर लिए या एभी था थे सेकंड डाइम पें च सेकंड टाइम कंडिशन लगाईए अगें 2.3026 लॉग बेस टैन और फिर अपने को स्टार्टिंग टेंप्रेचर फिफ्टी टू माइनस सिक्स्टीन ओवर टी टू माइनस सिक्स्टीन इकोल टू सेकंड टाइम फिर फाइव मिनट्स गे रना आम एको सेकंड एक्वेशन आ कर लिए कि दोना डिवाइड का लिए आठम अपने निकल जानी है कि वाइड वन बै टू थे आपने कुल कंडिशन और 2.3026 लिटर निकल गी आ लॉग ना लॉग काट नहीं लेना ठीके मुल अपने कुल वैल्यू आ जाएगी लॉग बेस टैन और इना आजी टेंप्रेचर करो था माइनस टेंपरेचर बोल दियो कि ना आया 48 बै थर्टि सिक्स त्याय है ऐगल थिपाटी एट कर नीचे अपने कुल आगया 36 ठीके ओगर आगया लॉग अपने कुल जाएगेगे लॉग जाएग साथ लागिए लॉग प्रद थर्टि सुक्स ओष और थी जी टू माइनस लॉग बेस्टेन और पूर्वाइट प्री कुल टू इतरो आगे जी लॉग बेस्टेन और थिटी सिक्स ओवर टी टू माइनस सिक्स्टीन करांगे फर्दर कंटिन्यू क्या लॉग पासे लॉग लॉग खतम होगे देरफूर अपने कुल क्या आजेगा नेक्स्टेप देफ्टेट रिख्री टू थर्टी सिक्सटो ओवर टी टू माइनस सिक्स्टीन आइए प्रिटू दी बैइवाजू यह सर्थ चाल खूजू इनमेरिकल यह सर्थ इस ज़ीज़ बोलो द्वारा दास दिनना सारे इस ज़ीज़ आपन बुतुने क्या सिगा कि तो एक गिवन बॉड़ी या राड गिवन अ यह अगले पांच मिनट बाद यह था टेंपरेचर के ना रहे जो मेन कोड़ा कोशी नहीं बने आपकी क्या किनदा यह सीज़ नूटन लॉफ कोलिंग दीजे कंडिशन लगाईए ते अपने को इनीशल टेंपरेचर 64 जड़ा रेड्यूस करके 52 रहना इन टाइम इंट्रवल पाई मिनट और उदो स्राउंडिंग जडिया उस 16 डिग्री ते मेंटेन ते दूजी अरी जदो सेकेंड कंडिशन लेती ते स्कार्टिंग टेंपरेचर जड़ा वा फिफ्टी टू और फाइनल के ना बनना हो कैलकुलेट करना टाइम इंट्रवल फे पाई मिनट असराउं पहले पाट दे विच्छों मैं सारा सॉल करके के लब लेंदा ते दूजे ची यूज कर लेंदा ठेकें अफे मेरा टीटू उत्तो निकला होगा आदरवाइस सौखा पाई कितावा दोना दे विच्छ रेशो गाड़ दे रेशो देचे कॉमंटर मेरिया निकल गिया ठेक है अधा मतले नदी अंदर वालिया वैलिए आपसे दोना दी दोना नो एक वेट कार दे एक कोई अन्नों पर यह बला टी टू मेरा कैलकुलेट होगा एक क्लियर रुचे चल फोर्थ नमेरिकल सेम असे न पर रलेटेड पूर्थ एंदर उन्हें क्या जी अबाडी अनिशली ए एंड टू 52 डिग्री सेल्सियस इन 10 मिनट्स ठीके उन्हें की क्या देता में लाइन फेर रपीट का रहे है चीक गलती हों दे चांसे जा उस दमेल यू उन्हें क्या जी अनिशली बॉडी एटी डिग्री ते सिगी जिदा टेम्परेचर सिक्स्टी पूर रह गया फाइम मि एकने अमेरी कल जैके आगा बॉडी दानीशल टेम्परेचर टीवान एक्टी डिग्री से अल्सी में तो पूर रह गया और टाइम इंट्रवल होगे फाइब मिनट्स में थेके उस तो बाद हो ने क्या एंड टू 52 डिग्री मतलब इस टेंपरेचर तो फॉर्दर टेंपरे प्रश्च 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 करके फिफ्टी टू गया इन फिफ्टी टू डिग्री रह गया टाइम किना कि बना ताइम किना गिवना तो इसे कि ए था रखिएं किने इस इस अग्ले फॉपर्दर फिर फाइव मिनिट से बना उनुमें एथे टीतू नो टैन इनुमिन निया लगाल दो नहीं है त्यां मिनटी यह रख लिए अज भाइव नकिविज लोगता जोल इते हाव और लुए मेनटी घुए था पमिने ल इस सब्सक्राइब को डिटर्मिन दस सर्पेस एरिया प्ट प्रिमेंट अपर हंडरड वाट इंक एंडिसेंट लैंप रडियेटिंग आउट इस लेबल एट इस लेबल अगर एट फ्रीटाउजन काल्विन कि एक सेकेंड रोखो मैं स्केटमेंट देख लाएं जी ठीक है क्या डिटर्मिन दा सर्फिस एरिया और फे फिलामेंट पे हंड्रड वाट इनकेंडिसेंड लेंप इनकेंडिसेंड लेंप जड़े साथे बलब होगे उन्हों से कहने पर यां जाए रेडीएटिंग रेडीएटिंग रेडी अट इटेल मनेटिन आब इटावर येथी ठावशन गय करेंदर लेंडिसेंड बोलेगा ये टापउक देर नां अमारिकल बान्दद? ये टाध द्वार बोलो सिप्पन कॉसेंट Chief इस चैप्टर दे विच्छ चार्ट आपर एक तोड़ शाम सब्सक्राइब करें कि जे तो अड़कोल टेंपरेचर डिपरेंस सिस्टम ते सराउंडिंग दा मुर्दन फॉर्टी डिग्री सेल्सियस हो जानदा ते फिर रेट ऑफ लॉस ऑफ हीट इनर्जी पर सेड़ी में को लाएगी हाना उन्हों सी ऐसे चेंदा जी न्यूटन लॉनर के लुगरेट नहीं कर दे उत्ते सी फिस्टिफन फॉर्थ पावर लॉज अड़ा या स्टिफन वोल्ड्ज मैं लॉज अड़ा ओ यूज कर दें गल्स में लग दी जो कह रहे हैं यह सो उसे लॉज जिए क्या सिखा जिटा थर्ड लॉज अड़ा बंदा कि एस सच अमाउंट अफ एनर्जी लॉस्ट पर सेकेंड पार यूनिट एरिया लिख्या या लिख्या इसिंबला पर एस विले लिखा यसी बेसी कली इन्हों पूरा पड़ा इनर्जी पार अपर यूनिट एरिया पर यूनिट यूनिट पार फोर फॉर्थपावर अब अफड़ी देट लॉड़ा टेमरेच्ट अब भॉड फिक है यू ए इकवल टू Сीगमा टी पावर पॉर सिगमा मेरा स्टिफन कंस्टन था अ है स्टिफन कंस्टन थी वैल्यव अच्छा गावार यह वाट ठीक है पर मीटर स्कियर और एद्रो टेंपरेचर पावर पोर फेड़ा आंदा प्याँ अश्यवाट पार पार पावर पूर पूर के सिग्मा दिवैल्यू और दूजावर एसी कैसी रिलेशन सी लिखाँ जे में कोल परफेक्ट ब्लैक बॉड़ी यह इक हैँ के लित विप्च दृट्र बॉट्र अगया से गाँ कि फ्रसेंय। साड़ें अब्सेंश ते शाय आइं अमित कर नहीं हमां। ठीके किर्चफ लोग एक एंदा गुड एब्सॉरबर आर गुड अमीटर जेडा जिना वदिया अब्सॉरबर आ उन्नाइ वदिया मुड़क्य रदीयेशन अमिट भी काता थे ब्लैक बॉड़ी 100% अब्सॉरबर आ ते 100% अमीटर आ ओदी अमिसीविटी दी वैल्यू1 हों ते जे प्रिफेक्ट बेग बड़िंग किता सी गया जे प्रिफेक्ट बलैक बड़ी यह ते बान लिख्या नहीं लाग देख्या जे और इप्साइलम धी वैल्यू नाल कोश्टन चीज लगा अपने गई क्या अपने कोशिन जो ने की किया, determine the surface area of the filament of the 100 watt bulb, ठीक है जी surface area, यहनी तुसी A calculate करना, आ variable calculate करना विचो, ठीक है, 100 watt the bulb गेवना जिड़ा radiation चाड़दा पया, उस तो बाद हो दे हुच्च उने की किया तो अड़कुल, radiating the energy power, radiating out its labeled power at 3000 Kelvin, ठीक है, यहनी body the temperature जिड़ा 3000 Kelvin given हो गया, given sigma है गावा, emissivity of the body के अनजी में इकोल given है, क्या गाल समझ आई? Yes, sir. मैं इन्हों अपने question दे कोड़ी के लिखा, ठीक है, ठीक हो ते इतने change करदा पया, इन्हों इन्हों तुसी जे पढ़ना मा, इन्हों energy by area by time पाड़ लो, ते एदे विचो energy by time वसी power पाड़ ले, मैं power by area equal to epsilon sigma t power 4, मैंन्हों question चोने area पुछ यावा, ते इतनों area दा formula बना दो पाड़ ओवर epsilon sigma इंटो टी पावर 4, 100 watt दा बलबा, पावर यानी 100 watt के बना, ठीक है, जी, emissivity उने, अपने question जो दसी अपनो, emissivity of the material of the filament 0.3 के बना, यानी epsilon दी value 0.3, sigma दी value 5.67 इंटो 10 raise to power minus 8 आजू, ठीक है, और उस दो बाद अपने को इतन नाल टम चाहे दी temperature, temperature अपनी body दा गिवना, 3000 Kelvin, ठीक है, यानी into 3000 दी पावर 4, अब अचे solve करके, जो result आंदा, उनना मेरी given body दा surface area आजएगा, क्या अनमेरिकल क्लियर हा? Yes sir, yes sir, yes sir. वे 5th क्लियर हा सार या नू? Yes sir, yes sir. ते ले पहे गए यार, वाई तो? Sir, अट वे.